वेरी वेरी गुड इवनिंग टो अल फ्यू तो डियर स्टुडेंट आज की क्लास में हम जिस टॉपिक को कवर कर रहे हैं टॉपिक का नाम है पर्जेंट वैल्यू आफ डैफर्ड एनुटी अभी तक देखो बचे आपने क्या क्या पड़ा आप एनुटी पे आए तो पर्जेंट वैल्यू पड़ा एनुटी में एक और पार्ट आपका है एनुटी में आपका डैफर्ड एनुटी जिसका आपने अमाउंट आप डैफर्ड एनुटी आपको करवाय जा चुका है आज की क्लास में एनुटी का लास्ट टॉपिक है पर्जेंट वैल्यू आफ ड तो वो एक टेस्ट आपने देना है फिर मसको एक सवाल करवा करके फिर हम बसको वाइंड आप करेंगे ठीक है बच्चे तो फिलाल आज हम फोकिस करें पर्जेंट वैल्योफ डैफिड अनुटी क्या होता है परले डैफिड अनुटी का अलड़ी मैं मेनिंग ताली बता चुक समझे मैं एक सिंपल से बात आप से कही कि पर्जेंट वैल्यो का मतलब मैं लास्ट क्लास में बता चुका हूँ आपको पर्जेंट वैल्यो में लाइक थाउजन रुपीस आप जो है लोन लेते हो तो अगर एक साल के लिए रखोगे तो इस पे दस परसेंट का इंटरस पे क अपने फर्स इंस्ट्रालमेंट पे करिया आपने 14 द्ला ठीर में लाउपीस त्स्रालमें पे करिये 12 द्ला पा ईनुटी मैं अलटी में आपका इस और यहाँ में इकुवल टाइम इंटूरल शोता है पर सम्झाने के लिए मैंने कीक चोटा सा एक्जाम्पल लिया तो इस स् इसकेंड परेंगे नियुक नियुक्ट सेखुड़ार में पेन्ट से उसजार में इसे करें करें तो इसकी वैल्यू कितनी आगी थाउजन रुपीश तो अब आपके पास में दो हजार रुपय का सामान होगा तो इन दोनों की present value क्या आया? 2000 आया clear है बच्चे? मान के चलो कि आपने एक एक हजार पे लोन लिया था और बोल रहे हो कि मैं इसको बाद में आपको पे कर दूँगा जा फिर आपने कोई mobile लिया था और आप first installment ग्याराइसो रुपे का पे कर रहे हो और second installment 1210 का पे कर रहे हो तो जो आप installment पे कर रहे हो जो आपने उधार लिया था तो उस पे इंस्टॉल्मेंट में आपका इंटर्स भी इंक्लूड़ीड है तो अगर यह आप इंस्टॉल्मेंट में नहीं लेते कैश में ले तो आपको ब्याजम करना है तो आप रहे हो कैश में लेते जोड़ीड ह सबसेते पर्स पर साथयर के एंड में दस परसंट का इंटर्स में दज़ इंटर्स टू इयर के लिए है क्योंकि दो साल के बाद आप इंस्टॉर्मेंट दुग तो दो साल का ब्याज इस पर चार्ज करेंगा उसमें निकालेंगे तो हजार ब्रेकर तो कैश्म लिए तो दो जार का पड़ रहा है नहीं तो आपको 3310 रुप पड़ आपको जो है तो 310 का पड़ रहा है तो 310 रुप आपको समान महंगा पड़ ए पर अपर बहुत बात कर चुका हम पर चाले पर बात कर चुके हम पर चाले पर बात कर चुका पर चुके अपर चुप्टर का एंड तो बहुत बात कर चुके नहीं है तो बढ़े बताने कि नीड नहीं है कुछ्छन है X, Y is a piece of lent for which is the agrees to make 10 annual payments तो यहाँ पर 10 पेमेंट जितने नमर पेमेंट आप करोग इसको अन बोलते हैं of 20,000 each जो पेमेंट आप कर रहे हो और इंस्टाल्मेंट आप 20,000 रुपए हर बार पे कर रहे हो and the first being made at the end of the three years M equals 2, how much is it? तीन साल के बाद दे रहे हो तो इसमेंट आप 1 minus करोगे clear है बच्छे, इसमेंट क्या करोगे 1 minus करोगे, तो क्या एग आपके पास में 2 आएगा, यह M होगया and the M क्या है basically कितने समय के बाद आप पास पर पेमेंट इसकार्ट करते हो देना तो M, तो लेकिन वह M नहीं तीन साल के बाद समय से 1 minus करोगे तो 2 है आपका M, clear है बच्छे? क्योंकि end of the three years, तो आपके पास में 3 years के end में तो आपके बाद से 2 जाएगा और I equals to अब देखी क्या animal payment है तो rate of interest भी आपका animal ही रहेगा I equals to 0.05 इसका formula क्या होता है present value का? present value का आपका रहेगा R bracket A M plus A M plus N I minus A M I यह इसका formula रहेगा P equals to A class में मैंने इसका पूरा introduction दिया है मैं class upload कर दूँँगा क्योंकि पूर अक्छे से बता है कि भी आप present value of definite annuity क्या होता और कैसे functioning करता है आज ची क्लास में सब मैं question के practice कर रहा हूं R equals to अब इसको formula कैसे लिखो गया आप यह A present value का formula कैसे आपको मैंने 1 minus 1 plus i raise to power यह जो आपके पास में minus m plus n ची के बच्चे upon i minus 1 minus 1 plus i raise to power minus m upon i this one ठीक है बच्चे अब यहां पर आपको दोनों चीज़ें calculate करनी पड़ेंगी यह भी यह भी अब मैं तो कहता हूं 1 मैं 1 करके calculate करके फिर minus कर देंगे ना इतना सारे में आपका sign का पंगा आ जाएगा तो first of all मैं क्या निकाल रहा हूं आपका मैं पहले आपके यह निकाल देता हूं P equals to r a m plus n और i जो की क्या होगा r bracket 1 minus 1 plus i raise to power minus की present value minus power होता है m plus n upon i ठीक है बच्चे आप solve करते हैं r क्या आपका r आपका 20,000 रुपीज है 1 minus 1 upon 0.05 raise to power यह power आपका minus पर था तो reverse कर दिया मैंने इसको लिख देता हूं पूर्ण तो एकदम से confuse होते हैं कुछ बच्चे bracket 1 minus 1 upon 1.05 raise to power 12 upon 0.05 and 20,000 1 minus 1 upon कोई बात नहीं यह कोशे में करवा दूँगा mathematics or finance का नहीं है कि आपके पास में 10-year में उसका mathematics finance का होगा आपका और आपका calculus का भी 10-year यह कोशें होगी चलिए मैं एक बार बोट चेक कर करके अपडेट करता हूं आपको तो डाउट नमबर पे अकिसमें रिप्लाइ नहीं कर रहा हूं तो मेरे परसनल नमबर पर एक बार मुझे से कॉंटेट कर लेजिए और कि डाउट नमबर पे मैं देख लेता हूं यह पावर आपके पास में 12 है 1.7958 अपन 0.05 20,000 1-1 divided by 1.7958 0.5568 0.05 20,000 1-1.5568 0.4432 20,000 1-2 20,000 2-2 20,000 1-2 20,000 2-2 दिवाड़े बाए 0.05 8.864 इंटू 20,000 तो यह आ गया 177280 तो यह आ गया बच्चे और एक और हमें निकालना है ने इसमें फिर मैनिस करना है क्या? इंटू 20,000 इंटू 20,000 इंटू 1-1.05 इंटू पावर एम क्या आपके पास में बच्चे आपके आपके पास में 0.05 यह मैनिस में आएगा त्विंटी थाउजन इक्वल्स टू 1-1 अपन 1.05 रिस टू पावर 2 अपन 0.05 बहुत बड़ा स्लेबस है आपका बहुत बड़ा स्लेबस आलत खराब हो जाती है इसलिए बस करवा करवा करके इसलिए रिकोर्डी लेक्चर से धी कोर्स को करना बहुत जरूरी है 1.05 इंटी थाउजन में इसको थोड़ा आगे लिख रहा हूँ 1 डिवाड़े बाई 1.10 1 माइनस 0.90 अपन 0.05 आप सिंपल सॉल करते हैं 1 माइनस 0.90 डिवाड़े बाई 0.05 इंटी थाउजन तो क्या है रिजल्ट में? 40,000 अब आपको किस में से माइनस करना है 1.077.280 माइनस 40,000 तो 137 के रिजल्ट आए आपका? 137.280 1.37280 117.280 bum 148.280